समीकरण से कथन बनाना अभी तक हमने विभिन्य परिस्थितियों पर आधारित कथनों को समीकरण निकाय की रूप में लिखकर उनके चरों के मान प्राप्त किये क्या हम किसी समीकरण निकाय को कथन की रूप में लिख सकते हैं? आईए निमलिखित समिकरन निकाय को कथन की रूप में लिखकर देखते हैं एकस दन वाई बराबर 45 समिकरन एक एकस दन वाई बराबर 13 समिकरन 2 यदि हम एकस को एक संख्या तथा वाई को दूसरी संख्या मान ले तो समिकरन एक और दो को कथन के रूप में निमने तरीके से लिख सकते हैं दो संख्याओं का योग 45 है तथा उनका अंतर 13 है तब संख्याओं ग्याद कीजिए या X एक किताब का और Y एक कौपी का रुपए में मूली है एक किताब और एक कौपी के मूल्यों का योग 45 है और उनके मूल्यों का अंतर 13 है क्या इसी प्रश्ण से और कथन बनाए जा सकते हैं ऐसे दो कथन और बनाईए उधारन तेईस समिकरन निकाए X रिण एक बटा Y बराबर एक बटा दो यह हमारा समिकरन एक है X बटा Y धन तीन बराबर तीन बटा दो समिकरन दो को कथन के रूप में लिखिए हल यदि X बटा Y एक भिन है जिसमें अंश X तथा हर Y है तब उपरोक्त समिकरनों को कथन के रूप में लिख सकते है किसी भिन के अंश में एक घटाने पर वह भिन एक बटा दो के बराबर हो जाता है तथा यदि उसके हर में तीन जोड दिया जाए तो भिन तीन बटा दो के बराबर हो जाता है समिकरन निकाय को कथन के रूप में लिखने के कई संभव तरीके हो सकते है उपरोक्त समिकरनों को आप अन्य परिस्थितियों में भी कथन के रूप में लिख सकते है करके देखें निमलिकित समिकरन निकाय को कथन के रूप में लिखिए पहला एकस धन वाई बराबर साट एकस बराबर तीन वाई दूसरा एक्स दन वाई बराबर पांच एक्स वाई बराबर छे